मुझे विर्शाली वेल्कम टू मैं चैनल मोरोवर क्रेशन्स इस चैनल पर आपको आर्ट रिलेटेड वीडियो देखने मिलेंगे अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आते हैं तो इसे लाइक, शेर और सब्स्राइब ज़रूर करना स्नो मैन बनाने के लिए मैंने दो कोकनेट शेल्स लिये हैं इन्हें सैंड पेपर से पॉलिश कर लेंगे यहाँ पे मैंने वाइट एमसिल लिया है इसके दोनों पार्ट अच्छे से मिक्स कर लेंगे उसे स्नो मैन का बेस बनाके शेल्स से फिक्स कर लेंगे हेड बनाने के लिए मैंने यहाँ फॉल पेपर का यूज किया है शेल्स के उपर रखके हेड का साइज चेक कर लेंगे और उस हिसाब से री साइज करेंगे एमसिल का पतला लेर लेके फॉल के बॉल को कवर कर लेंगे हेड को फिक्स करने के लिए शेल के उपर रिंग बनाएंगे और हेड के साथ मर्ज कर लेंगे स्नोमैन के नोस के लिए एमसिल का छोटा सा कैरिट बनाएंगे उसी तरह से बटन्स बनाएंगे कले के पतले रोल बनाके ब्रांचेस बनाएंगे फिर आइस बनाके सारे एलिमेंट्स को सुखने के लिए रख देंगे एलिमेंट्स सुखने के बाद एक्रैलिक कलर से पेंट कर लेंगे स्नोमैन के दोनों बोडी पार्ट्स को अंदर और बाहर से वाइट एक्रैलिक पेंट कर लेंगे सारे एलिमेंट्स ग्लू गन से पेस्ट कर लेंगे स्नोमैन के कैप के लिए एक मूलन बॉल बनाएंगे इसका एक सिंपल प्रोसीजर मैं आगे दिखा रही है कैप बनाने के लिए रेक्टाइंगुलर शेप का सौफ फैबरिक लिया है ग्लू गन से इसे इस तरह से पेस्ट कर लेंगे उसकी एक साइट थ्रेड से क्लोस कर लेंगे फिर उसे फ्लिप करके वूलन बॉल को पेस्ट कर लेंगे स्नो मैन को कैप बनाएंगे और उसी क्लोट से स्नो मैन का मफलर भी बनाएंगे इस तरह से हमारा स्नो मैन रेडी हो गया है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताईए मेरे चानल को सपोर्ट करने के लिए लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए और आगे आने वाले वीडियो के लिए बेल आइकन दबाईट तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बी क्रियोट्यू भी हैपी झाल